तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ काले चने की एकदम नई रेसिपी जो शायद ही आपने कभी बनाई हो इस तरीके से। एक बार आप इसको ज़रूर बना के देखना, बहुत ही टेस्टी बनती है।
Hello everyone, मैं हूं ममता और स्वागत है आपका kalakari hub में। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, आगे शेयर ज़रूर करना और भी interesting recipes के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। चलते हैं वीडियो की तरफ।
तो फ्रेंड्स, काला चने की रेसिपी बनाने के लिए हमने एक कप भीगे हुए काले चने लिए हैं, जिनको मैंने रात भर भिगो के रख दिया था और अभी धोकर cooker में चढ़ा दिया है। दो से तीन कप पानी डाल दिया है। अब हम इसमें एक बड़ी हरी मिर्च लेंगे और दो टमाटर लेंगे और कुछ लहसुन की कलियां ली हैं मैंने, एक छोटा सा प्याज लिया है और एक मैंने आलू लिया है। इनको हमने cooker में डाल दिया है। नमक स्वाद अनुसार डाल लें, मैंने एक छोटा चम्मच डाला है और एक छोटा चम्मच ऑयल डाला है इसमें। और फ्रेंड्स, आज आपको मैं इसके पकाने के दो तरीके बताऊंगी। तो पहला तरीका ये है कि आप इसमें cooker का ढक्कन लगाकर और लो फ्लेम पर लगभग आधा पौन घंटे के लिए पकने के लिए रख दें और बस फिर प्रेशर निकल जाए तब इसको खोलें। या फिर आप इसमें लो टू मीडियम फ्लेम पर सात आठ सीटी लगवा लें, जो आपको ठीक लगे वो आप कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ लिया मैंने एक प्याज जिसको छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया, छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिया है, थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ ली हैं, जीरा एक छोटा चम्मच और कुछ दाने काली मिर्च के लिए हैं। और इनको अभी हम ग्राइंडिंग जार में डाल लेंगे और अभी हमें इनको पीस लेना है, बिना पानी डाले पीसना है। अगर थोड़ी बहुत ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं, वैसे प्याज वगैरह से ही अच्छे से पिस जाएगा। ये देखिए अच्छे से पिस गया है, मैंने तो पानी बिल्कुल भी नहीं डाला था, अगर आपको लगे तो आप डाल सकते हैं। चलिए इसको तो हमने पीस लिया, अब हम इसको एक तरफ रख देंगे। तो अभी देख लेते हैं अपने cooker को खोल के। मैंने इसमें सात से आठ सीटी लगवा ली थी। मैं कभी कैसे तरीके से बना लेती हूँ, कभी कैसे तरीके से। तो आज मैंने इसमें सीटी लगवाई थी और अभी ये टमाटर देखिए बिल्कुल बढ़िया से गल चुके हैं, प्याज भी एकदम अलग-अलग हो गया है और आलू भी बिल्कुल बढ़िया से गल गए। अब हम इन सारी चीज़ों को ना मैश कर लेंगे, या तो आप वो मैशर आता है ना उससे मैश कर सकते हैं या करछी से। और अभी देखिए चने का दाना देखा निकाल के, ये भी अच्छे से गल गया है। और अभी अच्छे से करछी से ही मैं इनको सारी चीज़ों को मैश कर रही हूँ इस तरीके से। बहुत ही अच्छे से मैश हो जाते हैं। थोड़े-थोड़े चने को भी हम मैश कर लेंगे साथ में। ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है ना, ऐसा ही हमें करना है। और फ्रेंड्स, ये मैंने थोड़े से ना बॉईल चने निकाल के रख लिए थे, आज इन्हीं से मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त टिप देने वाली हूँ। और यहाँ पर गैस पे हमने कढ़ाई रख दी है, दो बड़ा चम्मच हमने ऑयल डाला है इसमें। और ऑयल के गर्म होने पर हमने यहाँ लिया जीरा एक छोटा चम्मच, एक छोटी सी दालचीनी स्टिक और एक मोटी इलायची जो काली इलायची थी वो, और एक तेज़पत्ता, इनको हमने इसमें डाल दिया ऑयल में। और जब ये चटक जाएंगे अच्छे से तब हम इसमें डालेंगे अपना पिसा हुआ वो प्याज अदरक लहसुन का पेस्ट।
और चलिए इसको अभी हम अच्छे से भून लेंगे। हमें इसको डालते हुए तो गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, लेकिन बाद में जैसे जैसे ये भुनने लग जाएगा तो बीच बीच में हम लो करते जाएंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें इसको भूनना है, बहुत ही अच्छे से भूनना है इसको हमें, और बहुत अच्छी खुशबू आने लग जाएगी जब ये भुनने लग जाएगा। ये देखिए इसका कलर कितना चेंज हो गया है। अब हमने इसमें डाला आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और अभी हम डालेंगे इसमें आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, ये तीखेपन के लिए नहीं है, थोड़ा सा कलर के लिए है। और अभी हम मसालों को अच्छे से भून लेंगे। अच्छा, मसाले डालते हुए गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखें और भूनते हुए भी गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखें। इनको अच्छा सा भून लेंगे। और फ्रेंड्स, अब बारी आती है हमारी आज की रेसिपी की एक सीक्रेट टिप की। ये है जो हमने चने लिए थे ना बॉयल, उनको हमने पीस लिया था, तो उसकी ग्रेवी है ये, इसको हमने इसमें डाल दिया है। इससे क्या होगा, आपके चनों में बहुत अच्छी थिकनेस आएगी, बहुत अच्छा गाढ़ापन आएगा और बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा। इसको डालने के बाद एक मिनट के लिए इसको पका लेंगे और फिर हम डाल देंगे इसमें अपने बॉइल्ड चने। और फिर चने डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख रहे हैं मिक्स करते हुए ही कितना गाढ़े चने बने हैं, वरना हमेशा प्रॉब्लम होती है कि चने पतले पतले बनते हैं। और अभी हम इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा पानी डाल देंगे क्योंकि मुझे ज़्यादा ही गाढ़े लग रहे थे। पानी आप उतना डालें जितनी आपको ग्रेवी चाहिए, जैसा चाहिए। अब हमने इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल दिया है और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। गरम मसाला डाल के दो से तीन मिनट पकाएं और फिर इसमें डाल देंगे हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया। बारीक कटा हुआ हरा धनिया बढ़िया से डालें, खूब सारा डालें, बिल्कुल कंजूसी ना करें, बहुत अच्छा लगता है इसमें हरा धनिया। तो चलिए इसको हरा धनिया डालने के बाद बस एक बॉईल आने देंगे, ज़्यादा नहीं, और फिर गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। और हमारे बढ़िया से टेस्टी काले चने की ये ग्रेवी वाली सब्जी बनकर रेडी है। बहुत ही टेस्टी बनी है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। ऊपर से बारीक कटे हरे धनिया से गार्निश कर देंगे, थोड़ा सा बटर डाल देंगे ऊपर से, तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो लीजिए, आज हमारी ये काले चने की सब्जी बनकर रेडी है। इसको आप पूरी के साथ भी खा सकते हैं, चावल के साथ भी खा सकते हैं, लंच में बनाएं, बहुत बढ़िया लगती है। और देखा आपने कितना आसानी से बन जाती है, फटाफट से बनने वाली ये सब्जी है और एकदम नए तरीके से बनाई है हमने। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को फ्रेंड्स लाइक और शेयर ज़रूर करना और भी नई नई रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। Thanks for watching.